नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. कोरोना की दूसरी लहर के बीच पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के सातवें चरण में चौंतीस सीटों के लिए मतदान शुरू हो गया है। छियासी लाख से ज्यादा मतदाता दो सौ चौरासी उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला करेंगे। निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान के लिए सुरक्षा के भी कड़े प्रतिबंध किए गए हैं। साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी मतदाताओं से वोट डालने और कोरोना प्रोटोकॉल के नियमों का पालन करने की अपील की है। बता दें, पश्चिम बंगाल के मालदा जिले में सातवें चरण का मतदान हो रहा है। मालदा जिले के रतुआ विधानसभा सीट पर समसी प्राइमरी स्कूल में मतदान जारी है। यहां लंबी लाइनों में लोग वोटिंग करने के लिए एकत्रित हुए हैं। भारत और अमेरिका दो ऐसे देश हैं जो कोरोना की वजह से सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं, लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपति ने भारत के कोरोना वैक्सीन बनाने के लिए आवश्यक कच्चे माल के निर्यात पर रोक लगाने के बाद भारत को बड़ा झटका लगा था। अमेरिकी राष्ट्रपति के इस फैसले की भारत समेत बाकी जगहों पर भी खूब आलोचना की गई थी, लेकिन भारतीय एनएसए अजीत डोभाल और अमेरिकी एनएसए जेक सुलिवन की बातचीत के बाद ये मामला सुलझता दिख रहा है। अब अमेरिका अपने प्रतिबंध वाले रुख से पीछे हट गया है और हर तरह का सहयोग देने की बात कर रहा है। इस सकारात्मक बदलाव में अब अमेरिकी राष्ट्रपति की ओर से एक बड़ा बयान भी आया है, जिसमें उन्होंने भारत को मदद देने की प्रतिबद्धता को दोहराया है। बता दें, अमेरिकी राष्ट्रपति ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि महामारी की शुरुआत में जब हमारे अस्पतालों पर भारी दबाव था, उस समय भारत ने अमेरिका के लिए जिस तरह सहायता की थी, उसी तरह भारत की जरूरत समय में मदद करने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। उत्तर प्रदेश के त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के तीसरे चरण का मतदान शुरू हो गया है। इस दौर में 20 जिलों की दो लाख चौदह हजार से ज्यादा सीटों पर तीन लाख बावन हजार से ज्यादा उम्मीदवारों की तकदीर का फैसला होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने से मिली जानकारी के मुताबिक मतदान सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक होगा। बता दें, इस दौरान राज्य के बीस जिलों में करीब पचास हजार मतदान बूथों पर तीन करोड़ पांच लाख इकहत्तर हजार छह सौ तेरह मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। वहीं तीसरे चरण में अमेठी, उन्नाव, औरैया, कानपुर देहात, कासगंज, चंदौली, जालौन, देवरिया, पीलीभीत, फतेहपुर, फिरोजाबाद, बलरामपुर, बलिया, बाराबंकी, मेरठ, मुरादाबाद, मिर्जापुर, शामली, सिद्धार्थनगर और हमीरपुर में मतदान होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के आयुक्त मनोज कुमार ने सभी संबंधित जिलों के जिला निर्वाचन अधिकारियों सहित निर्वाचन से जुड़े सभी अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि ऐसी बेहतर व्यवस्था कराई जाए, किसी भी मतदान केंद्र पर दोबारा मतदान कराने की स्थिति न बन पाए। वहीं नोएडा के थाना सेक्टर 20 ने ऐसी ही ऑक्सीजन की कालाबाजारी करने वाले दो लोगों को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से पुलिस को दो सिलेंडर ऑक्सीजन बरामद हुए हैं। बता दें, तस्वीरों में ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ खड़े अभियुक्तों को नोएडा के थाना सेक्टर 20 पुलिस ने ऑक्सीजन की कालाबाजारी करते हुए पकड़ा है। ये लोग कोरोना से संक्रमित जरूरतमंद मरीजों का फायदा उठाकर उन्हें ऑक्सीजन मनमाने दामों पर बेचते थे।
नोएडा को उत्तर प्रदेश का सबसे हाईटेक सिटी कहा जाता है, लेकिन कोरोना की वजह से दूसरी वेव ने शहर का हाल बेहाल कर दिया है। नोएडा के सेक्टर उनतालीस स्थित सीएमओ कार्यालय पर एक कोरोना संक्रमित रिटायर्ड पुलिस इंस्पेक्टर का बेटा रेमडेसिविर इंजेक्शन के लिए ठोकर खा रहा है। बेटे का रो रो कर बुरा हाल है। रेमडेसिविर इंजेक्शन उसे नहीं मिल पा रहा। दरअसल ये युवक उत्तर प्रदेश पुलिस से रिटायर इंस्पेक्टर महेंद्र सिंह भदौरिया का बेटा है। महेंद्र सिंह भदौरिया कोरोना से संक्रमित हैं और नोएडा के सेक्टर उनतालीस स्थित कोविड अस्पताल में भर्ती हैं। महेंद्र की स्थिति नाजुक बनी हुई है, जिस वजह से डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें रेमडेसिविर इंजेक्शन की जरूरत है। उनके पास समय कम है, अगर रेमडेसिविर का डोज नहीं दिया गया तो महेंद्र भदौरिया की जान जा सकती है। अब रेमडेसिविर के लिए उनका बेटा सेक्टर उनतालीस सीएमओ कार्यालय पर ठोकर खा रहा है। बेटे का रो रो कर बुरा हाल है। उनका कहना है कि सारी जिंदगी पुलिस में रहकर देश की सेवा में बिता दी और आज इंजेक्शन की व्यवस्था करने में असमर्थ हो रहे हैं। GoodMorningIndia में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.